Hello friend, SP education में आपका हार्दिक स्वागत है। आज की क्लास में हम लोग business statistics की बात करेंगे और business statistics में आज की क्लास नंबर हम लोगों की रहेगी क्लास नंबर सिक्स। आज की क्लास में हम लोग टॉपिक को कवर करने वाले हैं समंकों का वर्गीकरण। जैसा कि आप लोगों को मैंने कुछ लिख लिख के रखा है कि समंकों का वर्गीकरण, समंकों का वर्गीकरण एवं सारणीयन। वर्गीकरण का मतलब होता है क्लासिफिकेशन करना और क्लासिफिकेशन और उसके बाद है टेबलाइजेशन करना। अब बात आती है कि समंक क्या होते हैं, तो अगर आप लोगों ने समंक को नहीं किया है तो पिछली क्लास में मैंने समंक बताए हुए हैं, आप लोग वहां से देख सकते हैं समंक कितने प्रकार के होते हैं, समंक क्या होते हैं उनके बारे में जान सकते हैं। अब बात आती है कि समंकों का वर्गीकरण करना, तो वर्गीकरण करना मतलब कि एक मान लो कि एक क्लास है ये, ठीक है। अब किस क्लास में बहुत से स्टूडेंट पढ़ते हैं, अब हमें क्या पता करना है कि हमें इनके बारे में, सभी बच्चों के बारे में उम्र की पता करना है, ठीक है। तो उम्र पता करनी है तो हम क्या करेंगे कि हम एक कैटेगरी बनाएंगे पूरे स्कूल में। मान लो कि एक स्कूल है, इसमें अलग अलग सेक्शन है, क्लास एक, क्लास दो, क्लास तीन, क्लास चार। अब हमें ये पता करना चाहते हैं कि हमारे पास किस उम्र के बच्चे कितने कितने हैं, ठीक है। अब मान लो कि हम लोगों के पास, हम लोग जानना चाहते हैं कि पाँच साल के बच्चे कितने हैं, सात साल के बच्चे कितने हैं, दस साल के बच्चे कितने हैं। तो ये जो ये जो स्कूल है इसकी ये तो है, इसके बारे में जितने भी स्टूडेंट हैं वो तो हो गए हम लोगों के पास डाटा, समंक उन्हें बोलते हैं। अब उनको अलग अलग हम लोग कैटेगरी में बांट देंगे कि पाँच साल में इतने बच्चे हैं, सात साल में इतने हैं और दस साल में इतने हैं। तो क्या किया हम लोगों ने, ये क्लासिफिकेशन कर दिया। तो इसको हम लोगों ने क्या किया है, वर्गीकरण कर दिया है। तो इसी को बोलते हैं समंकों का वर्गीकरण करना। और उसके बाद हम लोग करेंगे सारणीयन करना। सारणीयन भी हम लोग आगे समझेंगे। अभी फिलहाल आप लोग ये लिख, ये मैंने लिख रखा है यहाँ पे देखिए कि संकलित समंक मतलब कि जो हम लोगों ने समंक को इकट्ठा किया है, संकलित समंक जिन्हें मूल रूप से, मूल रूप से लिखा हुआ है, मूल रूप में कच्चे आंकड़े कहा जाता है। जो समंक हैं उन्हें कच्चे आंकड़े कहा जाता है। को समझने योग्य बनाने के लिए, को समझने योग्य बनाने के लिए मतलब इजी समझ में आ जाए, उनको समझने योग्य बनाने के लिए व्यवस्थित करने की प्रक्रिया को, व्यवस्थित करने की प्रक्रिया को व्यवस्थीकरण, व्यवस्थीकरण, व्यवस्थितीकरण कहा जाता है। अब व्यवस्थीकरण होता क्या है, व्यवस्थीकरण पूछा जाता है कि दो प्रकार का होता है। व्यवस्थीकरण अगर कोई पूछता है तो आप लोग बताएंगे वो कितने प्रकार का होता है, दो प्रकार का होता है। एक होता है हम लोगों का समंकों का वर्गीकरण करना और एक होता है हम लोगों का समंकों का सारणीयन करना। अब वर्गीकरण और सारणीयन हम लोग टॉपिक को पढ़ने ही वाले हैं, तो उसी प्रकार हम लोग समझेंगे। अब वर्गीकरण की बात आती है, पहला टॉपिक रहेगा कि वर्गीकरण क्या होता है। तो वर्गीकरण में लिखा हुआ है कि वर्गीकरण में लिखा हुआ है कि संकलित आंकड़ों को, संकलित आंकड़ों को किसी गुण के आधार पर, किसके आधार पर, किसी गुण के आधार पर समान व असमान कर अलग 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 वर्गों में बांटने की प्रक्रिया को वर्गीकरण कहा जाता है। मैंने आप लोगों को अभी बताया हुआ है कि मान लो एक क्लास में एक क्लास में बहुत से स्टूडेंट हैं। अब बहुत से स्टूडेंट हम लोग मान लो एक स्कूल में बहुत से स्टूडेंट हैं। अब हम ये पता करना चाहते हैं कि पाँच साल के बच्चे कितने हैं, तो उसके लिए क्या करेंगे कि बहुत से बच्चे हैं स्कूल में, तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, जो बहुत से बच्चे हैं वो तो डाटा हम लोगों के लिए सुटेबल नहीं रहेगा, क्योंकि स्कूल में बहुत सी उम्र के बच्चे पढ़ते हैं। अब हमने क्या किया, हमने पाँच साल के बच्चे अलग कर लिए और सात साल के अलग और दस साल के अलग, इस प्रकार से हमने अलग अलग कैटेगरी बना ली है। तो इसी को बोलते हैं क्लासिफिकेशन करना, और यही क्लासिफिकेशन के मतलब में लिखा हुआ है, इसको हम लोग समझ सकते हैं। ठीक है, तो ये वर्गीकरण का मतलब लिखा हुआ है कि संकलित आंकड़ों को, को किसी गुण के आधार पर, मतलब कि जो चीज़ हमें चाहिए होती है उसी के आधार पर या किसी गुण के आधार पर हम लोग उनको अलग अलग बांट देते हैं। ठीक है, तो उसे बोलते हैं वर्गीकरण करना। अब वर्गीकरण की बात आती है कि वर्गीकरण के उद्देश्य क्या होते हैं। वर्गीकरण के उद्देश्य क्या होते हैं, तो ये उद्देश्य लिखे हुए हैं कि आंकड़ों का आंकड़ों का सरल बनाना, आंकड़ों को क्या करना, सरल बनाना वर्गीकरण का काम है, क्योंकि बहुत सा डाटा कलेक्ट है, अब उसको हम लोगों ने अलग अलग कैटेगरी में बांट दिया जिससे कि लोगों को इजी समझ में आ जाए। उसके बाद लिखा हुआ है तुलना में सहायक करना, तो ये भी एक सही बात है कि तुलना में सहायता करना। उसके बाद है तर्कपूर्ण एवं वैज्ञानिक व्यवस्था करना। उसके बाद है कि एक मानसिक चित्र प्रस्तुत करना, तो ये एक, एक तरीके से मानसिक चित्र भी प्रस्तुत करता है वर्गीकरण। ठीक है, वर्गीकरण के ये उद्देश्य होते हैं, इनको हम लोग अगर मान लो कि पूछा जाता है आप लोगों से उद्देश्य और इन इनके उद्देश्य यही लिख देंगे हम लोग, तो इसमें अच्छे नंबर मिल जाएंगे। इनकी हम लोग हेडिंग डालेंगे, आंकड़ों को सरल बनाता है, तुलना करने में सहायता करता है, क्योंकि मान लो कि एक क्लास है, जैसे मान लो कि एक क्लास है, एक सेकेंड, मान लो कि एक क्लास है ए क्लास, ए सेक्शन है ए और एक सेक्शन है बी। अब हमने इसमें आपस में तुलना करनी है, ठीक है, तो तुलना करने की तो हम लोग क्या करेंगे कि ए क्लास का एनालिसिस करेंगे और बी क्लास का एनालिसिस करेंगे, तो उसके लिए हम लोगों को अलग अलग इनका वर्गीकरण करना होगा। और वर्गीकरण में क्या होता है, तुलना में सहायता करती है। उसके बाद तर्कपूर्ण और वैज्ञानिक व्यवस्था करना और एक मानसिक चित्र प्रस्तुत करना, ये सारे के सारे सभी ऑब्जेक्ट होते हैं क्लासिफिकेशन के। अब बात आती है और जो मेन चीज़ है हम लोगों की वो लिखी हुई है वर्गीकरण का आधार एवं प्रकार। वर्गीकरण का आधार एवं प्रकार, ये बात आती है कि आकार के आधार पर वर्गीकरण का जो प्रकार है हम लोग किस आधार पर बांटते हैं, और इसी से क्वेश्चन भी MCQ में पूछे जाते हैं कि कौन से आधार पर किस प्रकार से हम लोग करते हैं। तो आकार के आधार पर बात करें तो आकार के आधार पर होता है एक हम लोगों का, एक सेकेंड, एक लिखा हुआ है आकार के आधार पर, एक लिखा हुआ है स्थान के आधार पर, एक लिखा हुआ है प्रकार या गुण के आधार पर, और एक लिखा हुआ है हम लोगों का समय के आधार पर। तो ये चार प्रकार से हम लोगों का वर्गीकरण हम लोग जो करते हैं वो चार प्रकार से करते हैं। आकार के आधार पर, मतलब कि इनका आकार कितना है उसके आधार पर हम लोग बांटेंगे। स्थान के आधार पर बांटेंगे कि ये स्थान पे जहाँ जहाँ है ये, उसके बाद गुण के आधार पर बांटेंगे और समय के आधार पर बांटेंगे। जब हम MCQ करेंगे तो आप लोगों को और अच्छा समझ में आएगा कि इनसे MCQ कैसे पूछे जाते हैं। अभी तो आप लोगों को ये लग रहा होगा कि कुछ समझ में नहीं आ रहा है, कैसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, इतना तो हमें भी आता है, ऐसा लग रहा होगा, लेकिन कोई नहीं, हम ये आपको MCQ अभी कराएंगे। अब बात आती है सारणियन की। सारणियन की बात आती है, सॉरी वर्गीकरण की रीतियाँ और भी लिखी हुई हैं। वर्गीकरण की रीतियाँ कितनी होती हैं, तो ये MCQ में आप लोग याद रखिएगा कि वर्गीकरण की रीतियाँ होती हैं, एक होती है गुणात्मक रीति और एक होती है संख्यात्मक रीति। अब बात आती है हम लोगों की सारणियन की। सारणियन में एक सेकेंड, इसको हम लोग हटा देते हैं तभी आप लोगों को समझ में और अच्छा आएगा। देखिए सारणियन में लिखा हुआ है कि सारणियन क्या होता है, टेबलाइजेशन क्या होता है, ठीक है। अब जैसे मान लो कि आप लोगों ने देखा होगा कि मैंने एक डाटा कलेक्ट किया है, एक मैच हुआ है, ठीक है, एक कोई क्रिकेट मैच हुआ है, उसमें 20 ओवर फेंके गए हैं। तो ये जो है ये समंक है मेरे पास, इनके संबंधित जो मैंने 20 ओवरों से संबंधित जो डाटा कलेक्ट किया है वो हम लोगों का क्या है, वो सारा का सारा डाटा है। क्या है? डाटा है, उसे बोलते हैं हम लोग डाटा कलेक्ट किया है हम लोगों ने। अब बात आती है कि इस डाटा को हमने क्या किया है कि इस डाटा को हम ये जानना चाहते हैं कि एक ओवर में कितने रन गए हैं पहले ओवर में, दूसरे ओवर में कितने रन गए हैं। तो इसको हम लोगों ने 20 ओवरों को हम लोगों ने बांट दिया अलग अलग भागों में, ठीक है। पहले ओवर में, दूसरे ओवर में, तीसरे ओवर में, चौथे ओवर में, ऐसे प्रकार से हम लोगों ने अलग अलग ओवरों से बांट दिया है, ठीक है। तो इसको जो हम लोगों ने बांटा है इसी को बोलते हैं वर्गीकरण करना। इनको हम लोगों ने क्या बोलते हैं, इन्हीं को बोलते हैं वर्गीकरण करना। अब वर्गीकरण के बाद हम लोग क्या करते हैं, तो वर्गीकरण के बाद हम लोगों ने देखा होगा, आप लोगों ने एक टेबल देखी होगी, इस प्रकार से एक टेबल बनाई जाती है, ठीक है। उसमें क्या होता है कि यहाँ पर तो ओवर लिखे होते हैं कि पहले ओवर में, दूसरे ओवर में, तीसरे ओवर में, चौथे ओवर में, इस प्रकार से आगे ओवर लिखे होते हैं। और यहाँ पर लिखे होते हैं हम लोगों के रन्स लिखे होते हैं कि यहाँ पे 10, यहाँ पे 5, यहाँ पे मान लो 15, यहाँ पे मान लो 20, इस प्रकार से एक टेबल बनी हुई है, ठीक है। अब होता क्या है कि इसी टेबल को हम लोग यहाँ पे देखिए कि पहले ओवर में रन गए मान लो 5 रन, ठीक है। दूसरे ओवर में लिखा हुआ है, दूसरे ओवर में रन गए हम लोगों के मान लो 15, ठीक है। तीसरे ओवर में मान लो रन गए हम लोगों के 10 और चौथे ओवर में मान लो गए हम लोगों के 20 रन। तो इस प्रकार से इस टेबल को बनाते हुए हम लोग एक टेबल बनाएंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से आप लोगों ने एक टेबल देखी होगी क्रिकेट मैच में, जब हम लोगों को डिस्प्ले दिखाई जाती है टीवियों पर, तो इस प्रकार से भी टेबल दिखाई जाती है। तो इसी को बोलते हैं सारणीयन करना। इसी को क्या बोलते हैं, सारणीयन करना। पहले हम लोगों के पास डाटा चाहिए, डाटा के बाद हम लोग उसका वर्गीकरण करेंगे और वर्गीकरण के बाद हम लोग करेंगे तो वो करेंगे सारणीयन करना। अगर पूछा जाता है कि सारणीयन कौन सा चरण होता है तो यह अंतिम चरण होता है, और अगर पूछा जाए वर्गीकरण कौन सा चरण होता है तो वर्गीकरण प्रथम चरण होता है। ठीक है, तो इस प्रकार से MCQ पूछे जाते हैं। अब हम लोग बात करेंगे इनके MCQ की, और MCQ में जो चीज़ें हम लोगों की रह जाती हैं वो MCQ से भी हल कर सकते हैं हम लोग। तो अब हम लोग बात करेंगे इनके MCQ की। जैसा कि आप लोगों को स्क्रीन पर दिख रहा होगा कि MCQ नंबर एक में लिखा हुआ है कि वर्गीकरण सारणीयन का चरण है। तो वर्गीकरण क्लासिफिकेशन is step for tabulation की क्लास क्लासिफिकेशन जो है वो सारणीयन का कौन सा चरण है, प्रथम चरण है, द्वितीय चरण है, या फिर अंतिम चरण है, या फिर इनमें से कोई नहीं, मतलब नन ऑफ these. तो इसका राइट आंसर आप लोगों को बताना है कि वर्गीकरण जो होता है वो सारणीयन का पहला चरण होता है, प्रथम चरण होता है। तो इसका राइट आंसर होगा ए नंबर, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद दो नंबर में लिखा हुआ है कि एक सारणी समंकों की क्रमबद्ध व्यवस्था है। एक सारणी में समंकों को हम लोग जो क्रमबद्ध अरेंज करते हैं उसकी क्या व्यवस्था होती है, तो स्तंभ में होते हैं, कॉलम्स होते हैं हम लोगों के, स्तंभ और पंक्तियाँ होती हैं, स्तंभ शीर्षक और पंक्ति शीर्षक भी होते हैं, या फिर कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा हम लोगों का कि उसमें क्या होते हैं जो हम लोगों के वो कॉलम और रो क्रम से लगी होती हैं। एक सारणी में कॉलम होते हैं और रो होती हैं, उनको क्रमबद्ध व्यवस्था होती है, उसी को बोलते हैं। एक सारणी में समंकों की क्रमबद्ध व्यवस्था को क्या कहा जाता है, तो उसे कहा जाता है कॉलम एंड रो को। उसके बाद लिखा हुआ है क्वेश्चन नंबर तीन में लिखा हुआ है कि कालानुक्रमित वर्गीकरण में समंकों का वर्गीकरण निम्न के आधार पर किया जाता है। कालानुक्रमित मतलब कि काल की बात करें और काल मतलब समय की बात, तो समय की अगर हम लोग बात करेंगे तो मैंने आप लोगों को बताया हुआ है कि वर्गीकरण के वर्गीकरण के चार आधार होते हैं बांटने के। वर्गीकरण जो करते हैं हम लोग उसके चार आधार होते हैं। कौन कौन से आधार होते हैं? एक होता है स्थान के आधार पर, एक होता है आकार के आधार पर, एक होता है समय के आधार पर, और एक होता है हम लोगों का गुण के आधार पर। ठीक है, तो कालानुक्रमित मतलब कि काल की बात करें और काल मतलब समय की बात करें, तो समय की मतलब कि आधार पर अगर हम लोग वर्गीकरण करेंगे तो उससे टाइम पर करेंगे, तो इसका राइट आंसर होगा सी ऑप्शन सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है, क्वेश्चन नंबर चार में लिखा हुआ है कि एक वर्ग का मध्य बिंदु निम्न प्रकार ज्ञात किया जा सकता है। मध्य बिंदु को बोलते हैं मिड पॉइंट या मिड वैल्यू। ठीक है, मिड वैल्यू कैसे आती है, जैसे मान लो कि कोई क्लास इंटरवल है, ठीक है, अब ये क्लास इंटरवल है जीरो से लेकर दस और दस से लेकर बीस। अब हमसे पूछा गया है कि इनकी मिड वैल्यू निकालिए, तो मिड वैल्यू हम लोग कैसे निकालते हैं, तो हम लोग कैसे निकालते हैं कि दो दोनों होने, एक होती है हम लोगों की उच्च सीमा होती है और एक होती है निम्न सीमा, तो हम लोग दोनों सीमा को जोड़ते हैं। ठीक है, तो हम लोग दोनों लिमिट को जोड़ते हैं, तो आपने कहा कि जीरो प्लस दस को जोड़िए, तो कितने हो गए हम लोगों के, ये हो गए हम लोगों के दस, और जितना भी टोटल आए उसको दो से भाग दीजिए, तो ये हो गया हम लोगों का मध्य बिंदु पूछा है, तो दस का मध्य बिंदु क्या होगा, तो दस का मध्य बिंदु होगा पाँच। अब मान लो कि इस प्रकार से ये क्वेश्चन पूछा गया है, दस और बीस का मध्य बिंदु पूछा गया है, तो दस और बीस को जोड़िए तो वो हो गया हम लोगों का तीस, और इसको आधा करेंगे या तीस का मतलब कि तीस का मध्य बिंदु क्या होगा, बीच का वैल्यू क्या होगी, तो वो होगी हम लोगों की पंद्रह होगी। तो यही पूछा है कि ये कैसे होगा, तो देखिए कि मिड पॉइंट कैसे ज्ञात करेंगे हम लोग, तो उच्च सीमा में से निम्न सीमा घटाकर, तो ये तो बिल्कुल गलत आंसर है, घटाकर तो नहीं जोड़ते हम लोग, जोड़कर लिखते हैं, ठीक है। तो उच्च सीमा और निम्न सीमा जोड़कर हो सकता है, तो ये भी बिल्कुल नहीं है, उच्च सीमा और निम्न सीमा को जोड़ेंगे उसके बाद दो से भाग भी देंगे, तो ये भी लिखा होना चाहिए, तो इसका राइट आंसर ये भी नहीं हो सकता। उच्च सीमा और निम्न सीमा के अंतर को दो से भाग देकर, नहीं, ये भी गलत है। उच्च सीमा और निम्न सीमा के जोड़ को दो से भाग देकर, तो ये आंसर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। यही मैंने आप लोगों को बताया हुआ है कि उच्च सीमा और निम्न सीमा के जोड़ तीस में दो को भाग देकर, यही होगा हम लोगों का राइट आंसर। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है क्वेश्चन नंबर पाँच में कि निम्नलिखित में से कौन सी खंडित श्रेणी नहीं है, कौन सी खंडित श्रेणी नहीं है। एक पुस्तक में पृष्ठकों की संख्या, तो ये भी हम लोगों की खंडित श्रेणी होती है। एक मकान में कमरों की संख्या, ये भी खंडित श्रेणी होती है। एक कक्षा में विद्यार्थियों की ऊंचाई, तो ये जो है वो आंसर ये, ये नहीं है, खंडित श्रेणी पूछा है, तो यही इसका राइट आंसर है, यही नहीं है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है कि यथासंभव एक अविच्छिन्न आकृति बटन की रचना निम्न प्रकार के वर्गांतरालों के अनुसार होनी चाहिए। तो मतलब कि जो हम लोग कंटिन्यूअस फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं, मतलब कि कोई वर्गांतराल बनाते हैं, तो उसमें क्या होना चाहिए। जैसे मान लो कि ये वर्गांतराल है, वर्गांतराल को बोलते हैं क्लास इंटरवल, ठीक है। तो जीरो से दस है, दस से बीस है और बीस से तीस है, ठीक है। तो एक वर्गांतराल, अच्छा सा वर्गांतराल मतलब कि यथासंभव एवं अविच्छिन्न आकृति बटन की रचना निम्न प्रकार के वर्गांतरालों के अनुसार होनी चाहिए, ठीक है। तो इनके देखिए कि इन दोनों का अंतर कितना है, तो आप लोग कहेंगे अंतर तो दस है, और जो लास्ट में इसका पॉइंट है वही स्टार्टिंग में आना चाहिए, तो ये जो होता है यही सही होती है। तो इसमें होता है समान वर्गांतराल होना चाहिए, तो इसका राइट आंसर है ए ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है क्वेश्चन नंबर एट में लिखा हुआ है, एक मिनट सेवन में लिखा हुआ है कि समंकों को निम्न प्रकार प्रस्तुत किया जा सकता है। समंक को हम लोग किस प्रकार से प्रस्तुत कर सकते हैं? सारणियन द्वारा बिल्कुल कर सकते हैं, आरेखीय चित्रों द्वारा ये बिल्कुल कर सकते हैं, बिंदु रेखीय चित्रों द्वारा बिल्कुल कर सकते हैं। तो इसका राइट आंसर होगा सी ऑप्शन, डी ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ये तीनों विधियों के द्वारा हम लोग इसका जो है वो कर सकते हैं। उसके बाद लिखा हुआ है कि एक द्विचरीय आवृत्ति बटन में चरों की संख्या होती है। तो चरों की संख्या जो होती है वो दो प्रकार की होती है। तो ये जो तीन लिखा हुआ है ये गलत आंसर है और तीन से अधिक नहीं होती है। तो इसका राइट आंसर है दो होती है, एक होती है चर और एक होती है अचर। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा हुआ है क्वेश्चन नंबर नाइन में कि बच्चों की संख्या के आधार पर परिवार का वर्गीकरण है। परिवार का वर्गीकरण बच्चों की संख्या के आधार पर परिवार का वर्गीकरण कैसा वर्गीकरण कहेगा? तो गुणात्मक वर्गीकरण कहलाएगा, संख्यात्मक वर्गीकरण कहलाएगा, कालानुक्रमिक वर्गीकरण कहलाएगा या फिर इनमें से कोई नहीं कहलाएगा। तो नाइन का राइट आंसर आप लोगों को बताना है कि इसका राइट आंसर क्या हो सकता है। तो इसका राइट आंसर होगा हम लोगों का बी ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, क्योंकि बच्चों की संख्या है और संख्या हम लोगों को किस आधार पर बांटेंगे? तो संख्या के आधार ही पर तो बांटेंगे। उसके बाद लिखा हुआ है कि वैवाहिक स्तर, वैवाहिक स्तर के आधार पर व्यक्तियों का वर्गीकरण, वैवाहिक स्तर के आधार पर व्यक्तियों का वर्गीकरण जो होगा वो समय के आधार पर होगा, कालानुक्रमिक के आधार पर होगा, भौगोलिक के आधार पर होगा या फिर संख्यात्मक के आधार पर होगा। तो इसका भी राइट आंसर सी ही होगा, क्योंकि वैवाहिक स्तरों का वर्गीकरण, जो वैवाहिक व्यक्ति हैं उनका हम लोग वर्गीकरण करेंगे तो उनको हम लोग गिन के ही करेंगे तो वो संख्यात्मक में आ जाएगा। उसके बाद लिखा हुआ है क्वेश्चन नंबर इलेवन, वर्गीकृत समंकों को सारणी के रूप में प्रदर्शित करना क्या कहलाता है? सांख्यिकीय विश्लेषण का अंतिम स्तर होता है। सांख्यिकीय विश्लेषण का जो है वो अंतिम स्तर होता है। वर्गीकरण जो हम लोगों ने वर्गीकरण क्लासिफिकेशन किया है उसके बाद हम लोग सारणीयन करेंगे तो यही जो होता है इसका राइट आंसर है हम लोगों का, यही है हम लोगों का राइट आंसर हो जाएगा। क्योंकि मैंने आप लोगों को बताया हुआ है कि वर्गीकरण, वर्गीकरण हम लोगों का प्रथम चरण होता है और सारणीयन जो होता है वो अंतिम चरण होता है। ठीक है, तो अंतिम स्तर पूछा है तो यही इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद लिखा हुआ है नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है क्वेश्चन नंबर बारह में कि एक सरल सारणी में समंक की होती है, मतलब कि समंक की कितनी विशेषताएं होती हैं? एक होती हैं, लिखा हुआ है दो विशेषताएं होती हैं, अनेक विशेषताएं होती हैं, एक विशेषता होती है या फिर तीन विशेषताएं होती हैं। तो एक सरल सारणी में आप लोग याद रखिए कि सरल सारणी में समंक में एक विशेषता होती है, तो बारहवीं का सी ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अब बात आती है कि एक बहुगुणी सारणी में कितनी विशेषताएं होती हैं, तो बहुगुणी सारणी में उसमें विशेषताएं जो होती हैं वो होती हैं हम लोगों की सी, मतलब कि दो या दो या से अधिक, मतलब दो या दो से अधिक होती हैं, तो इसका राइट आंसर होगा सी ऑप्शन, क्योंकि बहुगुणी सारणी है, बहुगुणी का मतलब होता है बहुत से मल्टी यूजेस हैं उसके, तो मल्टी यूजेस में उसकी उसमें जो विशेषताएं होंगी वो दो या दो से अधिक होंगी, और एक अगर सरल सारणी में है तो उसमें एक विशेषता ही होती है। उसके बाद लिखा हुआ है नेक्स्ट क्वेश्चन, उपशीर्षक, उपशीर्षक होता है कैपिटन स्टैंड, मतलब कि कैपिटन स्टैंड फॉर, मतलब किसके लिए होता है?
संख्यात्मक सूचना के लिए होता है, स्तंभ शीर्षक होता है, या फिर पंक्ति शीर्षक होता है, या फिर सारणी शीर्षक होता है। तो इसका राइट आंसर होगा हम लोगों का बी ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, क्योंकि वो कॉलम हेडिंग में होता है। उप शीर्षक एक होता है शीर्षक, एक होता है उप शीर्षक, एक होती है हम लोगों की हेडिंग, एक होती है सब हेडिंग। तो इसी प्रकार से हम लोगों का जो उप शीर्षक होता है वो कॉलम हेडिंग होती है, ठीक है। उसके बाद लिखा हुआ है, आज का हम लोगों का आखिरी क्वेश्चन लिखा हुआ है कि सारणियन के प्रथम पंक्ति में दिए गए शीर्षक को क्या कहते हैं। सारणियन की शुरुआत में हम लोगों ने जो शीर्षक दिया है उसे क्या बोलते हैं? उसे कैप्शन बोलते हैं, टाइटल बोलते हैं, या फिर रेफरेंस नोट बोलते हैं, या फिर स्टब बोलते हैं। तो उसे हम लोग स्टब बोलते हैं। जो शुरुआत में जो शीर्षक दिया गया है उसे हम लोग स्टब बोलते हैं। तो आज के हम लोगों ने वर्गीकरण एवं सारणियन के टॉप पंद्रह क्वेश्चन किए हैं। इसके बाद अगली पार्ट फिर आएगी इसकी वर्गीकरण और सारणियन की, जो हम लोगों को इससे संबंधित और भी MCQ जो हैं वो और भी करने हैं। तो इसके लिए आप लोगों को बस मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है और वीडियो को लाइक जरूर करना है। तो आज की क्लास में हम लोग इतना ही रखते हैं। Thank you, thank you for watching.